How to draw perpendicular to a given line from a point outside it. आज हम लोग तीन मेथड से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तीन लाइन ड्रॉ करते हैं। ये है ए बी। इस ए बी लाइन के ऊपर आउटसाइड एक पॉइंट है पी। मेथड नंबर वन में क्या करना है, पी को सेंटर बनाएंगे और सुइटेबल लेंथ लेकर ए बी लाइन segment के ऊपर दो आर्क कट करना है। ये दोनों आर्क जहाँ पर कट कर रहा है ए बी लाइन segment को, उस पॉइंट से फार्दर सेम रेडियस लेकर दो आर्क बनाएंगे। ये दोनों आर्क एक दूसरे को कट करेगा, उस पॉइंट से पी पॉइंट तक ऐड करेंगे, ज्वाइन कर देंगे डी तक, जो कि ए बी लाइन segment के ऊपर है। Method number two, method number two में ए को सेंटर बनाएंगे, ए पी रेडियस लेकर एक आर्क बनाएंगे, ए बी लाइन के ऊपर से होते हुए नीचे तक आएगा ये आर्क। ये arc A B line segment को सी पॉइंट पे कट किया। सी पॉइंट को फिर सेंटर बनाकर सी पी रेडियस लेकर ए बी लाइन segment के ऊपर में शुरू होकर नीचे तक ड्रॉ करेंगे ये आर्क। ये दो आर्क एक दूसरे को जिस जिस पॉइंट पे कट किया है दोनों पॉइंट को ऐड करेंगे और एक्सटेंड कर देंगे पी पॉइंट से ए बी लाइन segment के ऊपर। थर्ड मेथड में पी को सेंटर बनाएंगे और ए बी लाइन segment के ऊपर दो आर्क ड्रॉ करेंगे। ये दो arc A B line segment के ऊपर जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट किया है उस पॉइंट को सेंटर बनाकर पी पॉइंट से थोड़ा सा ज़्यादा लेंथ लेकर, रेडियस लेकर दो दो आर्क बनाएंगे। ये दोनों आर्क एक दूसरे को जिस पॉइंट पे कट किया है वो पॉइंट और पी पॉइंट ज्वाइन करके ए बी लाइन के ऊपर तक ड्रॉ करना है। ए बी गिवन लाइन के आउटसाइड पॉइंट है पी, पी डी है ए बी लाइन segment के ऊपर डी पॉइंट पे परपेंडिकुलर।